पहले के ज़माने में दो वचन ऋषियों के, सदगुरु के मुख से सुन के वो साधक उसी को गुनगुनाते थे, जैसे पशु जुगाली करते हैं वैसे ही सुने हुए का पुनः पुनः चिंतन, उन विचारों को मंत्र मूलम गुरु वाक्यम, मंत्र की नाई गुरु वाक्य को पकड़ के उसको हजम करते थे। गुनगुने दूध में जैसे थोड़ी सी दही डालकर उसे छोड़ दिया जाता है और हिलाते रहे तो का दही जमेगा। ऐसे ही जो श्रवण किया, फिर साधक का काम है कि वो श्रवण किए हुए का चिंतन करे तो वो उतरेगा। गुरुमुख से सुना है कि एक सेठ था, पीछे आकर बैठता था, दो वचन सुन के फिर खिसक जाता, फिर पंद्रह बीस मिनट होती फिर आके बैठता, फिर खिसक जाता। पूछा किसी ने, क्यों ऐसा करते? बोले सत्संग रूपी समुद्र के किनारे बैठे रहते हैं तो जो चाहिए हमें हीरा मोती, जो बात दिल को छूती है, अब सत्संग निरंतर जारी है, उसमें हमारे काम की जो बात है, जो हमको असर कर रही है, दिल को छू रही है, वो कहीं दूसरी बात सुनकर वो बात कहीं दिल से निकल न जाए तो उस बात को पकड़ के मैं दूर चला जाता हूँ और चुप होकर बैठ जाता हूँ। फिर जब तक उसका चिंतन होता है उसको बिठाता हूँ, फिर लगा कि हाँ बैठ गई, अब मनोराज होने लगा, तो फिर उठ के आ जाता हूँ, फिर बैठ जाता हूँ, फिर कोई हीरा, कोई हीरे जैसी बात, कोई मोती जैसी, कोई कीमती अमूल्य बात फिर पकड़ के चला जाता हूँ, फिर उसको जमाता हूँ। तो इसको कहते हैं मनन रूपी साधन, नितिध्यासन रूपी साधन। तो जो मनन नितिध्यासन नहीं करते उनके लिए फिर बार बार का क्या हुआ श्रवण भी बहुत काम का है।